Adjective शब्द का मतलब ही होता है नाउन एंड प्रोनाउन, और ऐड का मतलब होता है जोड़ना, प्लस करना। तो एडजेक्टिव्स उन शब्दों को कहते हैं बेटा जो या तो नाउन में कुछ ऐड करें या प्रोनाउन में कुछ ऐड करें, जो या तो नाउन को मॉडिफाई करें या प्रोनाउन को मॉडिफाई करें, उसे english कहती है एडजेक्टिव्स। उसे english कहती है एडजेक्टिव्स। उसे english क्या कहेगी? एडजेक्टिव्स। तो नाउन और प्रोनाउन में कुछ ऐड करने वाले शब्द ग्रामर में क्या कहलाते हैं? एडजेक्टिव्स कहलाते हैं, जिन्हें आप हिंदी में विशेषण पढ़ते हो, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए। याद आया बचपन? तो एडजेक्टिव्स क्या हो गए? जो या तो नाउन में कुछ ऐड करें या प्रोनाउन में। अब इस अंडरस्टैंडिंग में ना मैंने एक छोटी सी गलती देखी है कुछ लोगों को करते हुए। उन्हें लगता है कि एडजेक्टिव्स का मतलब तो सिर्फ अच्छी अच्छी बातें किसी के बारे में, जबकि एडजेक्टिव्स का मतलब होता है अच्छी या बुरी बातें किसी के बारे में, अच्छी भी और बुरी भी। यानी किसी को टॉल कहोगे तो भी एडजेक्टिव है और स्मॉल कहोगे तो भी एडजेक्टिव है, किसी को फैट कहोगे तो भी एडजेक्टिव है और स्लिम या थिन कहोगे तो भी एडजेक्टिव है, किसी को स्वीट, किसी की आवाज को स्वीट कहोगे तो भी एडजेक्टिव है और हार्श कहोगे तो भी एडजेक्टिव है, किसी को ब्यूटीफुल कहोगे तो भी एडजेक्टिव है और अगली कहोगे तो भी। समझ गए? तो एडजेक्टिव का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं होता है कि सिर्फ अच्छी अच्छी बातें। एडजेक्टिव्स का मतलब है किसी के बारे में कुछ अलग, कुछ खास, कुछ विशेष, चाहे वो अच्छा हो और चाहे बुरा हो। जैसे हमने कहा, एक तो मैंने लिखा निशा is a girl और दूसरा मैंने क्या बोला, Nisha is a beautiful girl. एक तो मैंने कहा निशा is a girl और दूसरा मैंने क्या कहा, Nisha is a beautiful girl. तो ध्यान से देखो, निशा एक लड़की है, इसमें कोई विशेष बात नहीं बताई मैंने, पर यहां मैंने कहा निशा लड़की है पर कैसी? सुंदर, ब्यूटीफुल। तो इसे english कहेगी ये एडजेक्टिव है। तो हर वो शब्द जो या तो नाउन को मॉडिफाई करे या प्रोनाउन को मॉडिफाई करे उसे english एडजेक्टिव्स कहती है।